Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि मई 2024 के लिए है। आज की रीडिंग एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। ये रीडिंग कहीं ना कहीं आप सबके साथ रेजोनेट ज़रूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। आइए जानते हैं कि ये मई का महीना आपके लिए जनरल एनर्जीज की टर्म्स में क्या लेकर आ रहा है। एक्वेरियस पीपल, ये मई का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का होगा? ये मई का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए किस तरह का रहने वाला है? तो पहला कार्ड है सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है, then is six of swords का कार्ड है, the next is king of fire का कार्ड है, then is five of cups का कार्ड है, then is nine of fire का कार्ड है, द ड्रीमर का कार्ड है यहाँ पर, क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, then is the magician का कार्ड है and bottom of the deck पर द हर्मिट का कार्ड है यहाँ पर। एक्वेरियस पीपल, आप लोग ये बात तो बेहतर जानते होंगे कि आप एक एयर साइन पर्सनालिटी हैं, बट इस पूरे मंथ में आप किसी भी एलिमेंट के अकॉर्डिंग एक्ट नहीं करने वाले हैं। आप कहीं ना कहीं खुद में ही खोए रहेंगे। मतलब जो आपका एयर एलिमेंट है उसके अकॉर्डिंग भी आप एक्ट नहीं करेंगे। इस महीने में आप अपने आप को बहुत करीबी से समझने वाले हैं। ऐसा कुछ माहौल बनेगा आपके अराउंड जहां पर आप खुद को प्रायोरिटाइज करना शुरू करेंगे।
आप इस महीने में अकेले में टाइम स्पेंड करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आप मेडिटेशन प्रेफर कीजिएगा बिकॉज उससे आपकी सोल का बहुत गहरा कनेक्शन आपकी आउटर सेल्फ के साथ बनेगा, इनर सेल्फ का आउटर सेल्फ के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन बनेगा, ठीक है। आप अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट कर पाएंगे, आप दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल सेट कर पाएंगे बिकॉज आपको स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी इस मंथ में होती हुई नजर आ रही है। इस मंथ में आपको कोई स्पिरिचुअल मेंटोर मिल सकता है। आप खुद को बहुत अच्छे तरीके से नरिश करेंगे। सोल की नरिशमेंट जरूरी होती है, वो सोल की नरिशमेंट होती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में चॉइसेस बनाना आपके लिए उतना आसान नहीं होगा क्योंकि बहुत सारी चीजें होंगी आपके अराउंड, लेकिन आपके लिए क्या चीज बेस्ट है उसे अगर आप चूज करना चाहते हैं ना तो अपनी इंट्यूशन की आवाज को सुनिएगा। प्रोकास्टिनेशन की एनर्जी को आपको फॉलो नहीं करना है, किसी भी चीज में ओवर एनालिसिस नहीं करनी है। आप क्या चाहते हैं अपने जीवन में उस चीज पर आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। बहुत सारे ऑप्शंस की वजह से कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ चीजों को लेकर अगर आपको एडिक्शन है तो उस एडिक्शन को आपको ओवरकम करने की जरूरत है और इस मंथ में आप बहुत अच्छे तरीके से उसे ओवरकम कर लेंगे। यहाँ पर सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। आपकी लाइफ का ना जो चैलेंज भरा वक्त है वो खत्म होने वाला है, चीजें आपके लिए बेहतर होंगी, ठीक है। आपकी लाइफ के अंदर अगर आपको ये फील हो रहा है जैसे कि आप बहुत टाइम से बीमार हैं या फिर किसी चीज की वजह से बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं, वो डिप्रेशन जाने वाला है। अपने लिए एक पीसफुल जगह आप खुद फाइंड आउट कर लेंगे। आपकी इलनेस खत्म होती हुई नजर आ रही है। इस महीने में आप ट्रैवल करते हुए नजर आ रहे हैं, आप रीलोकेट करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर बहुत टाइम से आप अपनी ट्रांसफर एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो वो ट्रांसफर इस महीने में आपकी हो सकती है। और अगर आप अपनी जहां पर आप रह रहे हैं उस जगह से कहीं दूर जाकर काम करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। फॉरेन लैंड्स जाना चाहते हैं उसकी एनर्जी भी बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर किंग ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप बहुत ज्यादा मोटिवेटेड रहेंगे। आपकी डायरेक्शन चेंज होती हुई नजर आ रही है। आप जिस भी डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे बहुत इंस्पायर्ड होकर आगे बढ़ने वाले हैं। आपके एम्बिशंस बहुत हाई रहने वाले हैं। आप अपनी लाइफ में एक लीडरशिप रोल में आते हुए नजर आ रहे हैं। आप लोगों के सामने क्लियरली अपनी बातों को बहुत अच्छे तरीके से रखेंगे। आप बिगर पिक्चर पर फोकस करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं और आपको करना भी चाहिए कि फ्यूचर में किस तरह से आप अपनी लाइफ का डिसीजंस बना पाए, इस चीज के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है। जो भी आपको महसूस होता है उसे क्लियरली कम्युनिकेट करने में कोई बुराई नहीं है। अगर पीठ पीछे लोग आपकी बात करते हैं तो उन्हें करने दीजिए। द रीजन इज दैट कि अगर आपकी पीठ पीछे कोई बात कर रहा है तो इसका मतलब आप अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तो उस चीज को लेकर आपको सेंसिटिव होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर फाइव ऑफ फायर का कार्ड है।
इस महीने में आपके दूसरों के साथ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं क्योंकि आपका ओपिनियन पॉइंट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहने वाला है। अपनी लाइफ में कोई भी ड्रामा क्रिएट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि सामने वाला पर्सन आपकी बात नहीं समझ रहा है और आपने अपना बेस्ट उस पर्सन को समझाया है तो लीव इट, ठीक है। वो पर्सन आपके अकॉर्डिंग ही बात करे ऐसा ज़रूरी नहीं है। अपने लिए स्टैंड लीजिए, लेकिन दूसरे को डोमिनेट करने की कोशिश मत कीजिएगा। इस महीने में आपके एम्बिशंस बहुत ही हाई रहने वाले हैं। यहाँ पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में जो भी आप क्रिएट करेंगे उसे प्रोटेक्ट करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। आपको इस महीने में किसी भी चीज़ पर गिव अप करने की ज़रूरत नहीं है। पास्ट में किसी चीज़ पर मेहनत की है और आपको अगर ऐसा लग रहा है कि कोई आपकी उस मेहनत को ख़राब कर सकता है तो आप उस चीज़ के लिए प्रिकॉशंस ले सकते हैं। मुझे ऐसा नहीं नज़र आ रहा है कि किसी पर्सन को लेकर आपको विश्वास होगा। आप एक्चुअली अपने अराउंड सभी लोगों पर शक करने वाले हैं। इस मंथ में एनवायरनमेंट के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कीजिएगा। यहाँ पर द ड्रीमर का कार्ड है। इस महीने में आपकी लाइफ की एक नई शुरुआत होती हुई नजर आ रही है। खुद पर भरोसा रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अपने फियर्स को एक साइड में कर दीजिए, लीप ऑफ फेथ के साथ आगे की ओर बढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पर क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस महीने में आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग फैसले लेते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आप अपने एक्सपीरियंस को बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। जो लोग आपकी लाइफ में सिर्फ ड्रामा क्रिएट कर रहे हैं उन लोगों से आपको दूर हो जाना है, ठीक है। और अगर आपको लेकर लोग जजमेंटल हैं और आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं, उन लोगों से भी दूर हो जाइए। आपको हर डिफिकल्ट सिचुएशन में बहुत काम और कंपोज रहने की ज़रूरत है। इस महीने में अपने करियर पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। यहाँ पर द मैजिशियन का कार्ड है। इस महीने में आप अपनी लाइफ का चार्ज अपने हाथ में लेते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी लाइफ में आपको एक चीज़ की फीलिंग बहुत स्ट्रांगली होगी कि अगर आप चाहें तो अपने जीवन में कुछ भी कर सकते हैं। If you believe you can do it. ये फीलिंग आपको बहुत स्ट्रांगली आएगी। अपनी लाइफ की छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स आप खुद सॉल्व करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आपकी लाइफ में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं होने वाली हैं, बल्कि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता हुआ मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। सो आई होप आपको आपकी जनरल एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी एक्वेरियस पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी लव लाइफ किस तरह की होगी, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है एक्वेरियस पीपल, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर फाइव ऑफ फायर का कार्ड है। The next is king of fire का कार्ड है। The next card is the chariot का कार्ड है। The next is the magician का कार्ड है। The next is queen of fire का कार्ड है। The next card is queen of swords का कार्ड है। The next card is five of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है।
एक्वेरियस पीपल, सबसे पहले हम उन लोगों के बारे में बात करेंगे जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट स्टेट में है। जो लोग अपने पार्टनर के साथ अभी कॉन्टैक्ट जोन में नहीं है, आपके पार्टनर के साथ आपका कॉन्टैक्ट इस महीने की स्टार्टिंग में ही बनता हुआ मुझे नजर आ रहा है। आपके पार्टनर आपके जीवन में एंटर करेंगे एक सॉरी के साथ, ठीक है। वो आपको ये कहेंगे कि अगर आपको उनके ऊपर बिलीव नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप उनके साथ at least as a friend तो रह ही सकते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर को उसके बाद आप बहुत अच्छे तरीके से जज करने वाले हैं। आप अपने पार्टनर से कई सवालों के जवाब पूछेंगे, लेकिन आपके पार्टनर उन सवालों के जवाब आपको नहीं देंगे। आपके पार्टनर आपके साथ यूनिडायरेक्शनल होकर आगे बढ़ने वाले हैं। आपके रिलेशनशिप में धीरे-धीरे बैलेंस एस्टैब्लिश होगा। आपको भी ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर जेन्युइनली आपकी लाइफ के अंदर वापस आए हैं। आपको ये फील होगा कि आज तक आपने अपने रिलेशनशिप के लिए जो भी पॉजिटिवली मैनिफेस्ट किया है, उस मैनिफेस्टेशन का ही रिजल्ट है कि आपका रिलेशनशिप आपके पार्टनर के साथ बहुत अच्छा हो गया है, ठीक है। आपके पार्टनर खुलकर आपसे बात स्टार्टिंग में नहीं करेंगे। थोड़े वक्त के बाद आपके पार्टनर अपने राज आपके सामने शेयर करने की कोशिश करेंगे। आपके पार्टनर आपके सामने अपनी ब्लॉकेजेस रखेंगे, अपनी प्रेजेंट सिचुएशन में वो क्या चीज़ें फेस कर रहे हैं वो चीज़ें वो आपसे क्लियरली कहने वाले हैं। आपसे आपका एक्सपीरियंस पूछेंगे आपके पार्टनर कि इस चीज़ में आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। अपने एक्सपीरियंस को इम्प्लीमेंट करके आप अपने पार्टनर के लिए उनकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बहुत अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं। आपका रिलेशनशिप इस महीने में बैलेंस होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, जब आप अपने पार्टनर को सॉल्यूशन बताएंगे तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं, लेकिन आप इस चीज पर फोकस नहीं कर सकते हैं कि आपके पार्टनर आपकी बात को माने ही माने, बिकॉज आपके पार्टनर को बहुत सारे डर भी सताते हैं, अभी भी सताते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर थोड़ा आपके बताए से थोड़े से निचले लेवल पर जाकर कोई एक्शन ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप दोनों का रीयूनियन जरूर होगा। आपको जो सपने आपके पार्टनर ने पास्ट में दिखाए थे, उन सपनों को पूरा करने की कोशिश आपके पार्टनर अपने लेवल पर करेंगे। आपको ये भी फील होगा कि आपके पार्टनर ना काफी मैच्योर हो गए हैं। अब आपके पार्टनर मैच्योरिटी से आपको समझ पा रहे हैं और आपके पार्टनर आपकी इम्पोर्टेंस को जान पा रहे हैं। आप अपने पार्टनर के लिए बहुत ही स्पेशल हो गए हैं, ये चीज आपको फील होगी। जो चीजें आप अपने पार्टनर से पहले एक्सपेक्ट करते थे इस सेपरेशन से पहले, वो चीजें सब आपके पार्टनर इस मंथ में आपको फील करवाएंगे और उससे आपको डाउट भी होगा। लेकिन डाउट रखने की बात नहीं है, आपके पार्टनर कोई आपको चीट नहीं करने वाले हैं, कोई बैकस्टैब नहीं करने वाले हैं। बस अपने पार्टनर को किसी चीज के लिए मजबूर मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि उनकी अभी भी कुछ प्रेजेंट सिचुएशंस ऐसी हैं जो टैकल करनी बची हैं, ठीक है, तो उनका साथ दीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं उन लोगों के बारे में जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है। इस महीने में आपके रिलेशनशिप में बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन जरूर होंगे।
आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहने वाले हैं कि आपकी इमोशनल नीड्स क्या हैं। इस रिलेशनशिप में एक रिन्यूअल की एनर्जीज मुझे नज़र आ रही हैं। आपके पॉइंट ऑफ व्यू को आपके पार्टनर समझेंगे, लेकिन आप अपने पार्टनर को डोमिनेट करने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप ये सोचना शुरू कर देंगे कि आपके पार्टनर आपकी हर एक बात माने तो वो चीज़ गलत हो जाएगी, ठीक है। आप अपने विजन को अपने पार्टनर के सामने बहुत खुलकर रख सकते हैं। आपको अपने पार्टनर के साथ अपनी लाइफ गुजारने में मजा आने वाला है, ठीक है। आपके पार्टनर जो हैं वो आपकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करते हुए नजर आ रहे हैं। आपके रिलेशनशिप में अगर अभी तक इम्बैलेंस्ड एनर्जीज चल रही थी तो वो बैलेंस्ड एनर्जीज में चेंज होने वाली है। आपको ऐसा लगेगा कि जीवन में हर एक चीज़ अपने टाइम पर मिलती है, वक्त से पहले हमें कभी भी कोई चीज़ नहीं मिलती है, ठीक है। हमारे रिक्वायरमेंट्स चाहे जो मर्जी हो, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए। ये फीलिंग आपको आएगी, डेफिनेटली आएगी, क्योंकि आपने पास्ट में ना अपने रिलेशनशिप को लेकर बहुत अच्छी अच्छी बातें मैनिफेस्ट की हैं और वो मैनिफेस्टेशन आपको रियलिटी में चेंज होती हुई इस मंथ में नजर आएगी। आप अपने एक्सपीरियंस से अपने इस रिश्ते को संभालने वाले हैं। कुछ ऐसे लोग हैं आपके अराउंड जिनको आपके रिलेशनशिप से प्रॉब्लम है और जो इंटरफेयर करने की कोशिश करेंगे, और वो लोग आपकी तरफ के लोग होंगे, तो उन लोगों से आपको अपने इस रिश्ते को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। जो लोग आपके रिलेशनशिप में कुछ ड्रामा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं या आपके रिलेशनशिप की सिचुएशन को वर्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उन लोगों से दूरी बना लेना आप ही के लिए बेहतर होगा, ठीक है। कोई पर्सन जेलेसी के मारे आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग की एनर्जीज क्रिएट कर सकता है, तो अपने पार्टनर के साथ अपने विजन को क्लियरली कम्युनिकेट करना ही आपके पास की टू सक्सेस है, ठीक है। आपके पार्टनर ने पहले कुछ प्रॉमिसेस आपके साथ किए होंगे, कुछ प्रॉमिसेस आपने भी अपने पार्टनर के साथ किए होंगे, वो प्रॉमिसेस निभाने का वक्त आ गया है, ठीक है। अब आपकी लाइफ के अंदर आप अपने इस रिलेशनशिप को ग्रोथ की ओर बढ़ता हुआ देखेंगे। आप दोनों के बीच में अगर कोई लड़ाई झगड़े की सिचुएशन चल रही थी या आपको ऐसा लग रहा था कि आपके पार्टनर आपको समझ नहीं रहे हैं, तो वो एनर्जी डिसॉल्व होती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की, एक्वेरियस पीपल, जो लोग सिंगल हैं। इस महीने में कोई पर्सन पास से आपकी लाइफ में आने वाला है। इस पर्सन को आप बहुत पहले से जानते हैं। इस पर्सन के साथ आपका कोई पास्ट में रिलेशनशिप नहीं रहा है, लेकिन आप इस पर्सन को एज अ फ्रेंड या फिर एज अ कलीग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। इस पर्सन के आपकी लाइफ में आने से आपकी लाइफ के अंदर एक बैलेंस एस्टैब्लिश होगा। ना तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि इस पर्सन के साथ आपका कोई रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाएगा, ना ये पर्सन एक्सपेक्ट कर रहे होंगे, लेकिन धीरे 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 आपका एक लव अफेयर इस पर्सन के साथ स्टार्ट होता हुआ मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। और इस पर्सन के साथ जो आपका बॉन्ड बनेगा वो बहुत ही सेक्रेड बॉन्ड होगा और इस पर्सन के आपकी लाइफ में आने से एक बैलेंस अचीव होगा। जो क्वालिटीज आपके अंदर नहीं है वो इस पर्सन के अंदर है। आपकी लाइफ जो है वो कंप्लीशन की ओर बढ़ेगी। तो ये पर्सन आपकी लाइफ में एज अ फ्रेंड आ सकते हैं, एज अ कलीग आ सकते हैं, ठीक है, या फिर अचानक से आपको फेसबुक पर मिल सकते हैं, इंस्टाग्राम पर मिल सकते हैं। और इस पर्सन के साथ अपने कनेक्शन को बढ़ाने की ही कोशिश कीजिएगा। एप्रीहेंशन की एनर्जीज में आपको एंटर करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपका ये रिलेशनशिप धीरे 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 मैरिज की ओर बढ़ेगा। जो लोग अरेंज मैरिज की फॉर्म में रिश्ता ढूंढ रहे हैं, इस महीने में आपको ऐसा कोई भी रिश्ता नहीं मिलने वाला है, तो अपनी एनर्जी को वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस मंथ में अरेंज मैरिज से कोई भी मैरिज कंडक्ट नहीं हो सकती है, कोई रिश्ता फाइनलाइज नहीं हो सकता है। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। और जो पर्सन पास से आपकी लाइफ में आ रहे हैं उनके जो ज़ोडिएक साइन हो सकते हैं वो है Aries, Leo, Sagittarius. Okay, so आइए जानते हैं आपके करियर की एनर्जीज। ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह से रहने वाला है एक्वेरियस पीपल, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा, मई का महीना आपके करियर के लिए क्या लेकर आ रहा है, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। सो, यहाँ पर द मैजिशियन का कार्ड है, द चैरियट का कार्ड है, पेज ऑफ यहाँ पर पेंटिकल्स का कार्ड है, देन इज द वर्ल्ड का कार्ड है, the next card is four of swords का कार्ड है, then is queen of pentacles का कार्ड है, the next card is two of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। यहाँ पर करियर की एनर्जीज की अगर मैं बात करूं तो ये महीना आपके करियर के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। अपने करियर में आप जो कुछ भी अचीव करना चाहते हैं आप डेफिनेटली अचीव कर पाएंगे। आप अंदर से बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंथ महसूस करेंगे। इस महीने में करियर को लेकर कोई बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके पास आती हुई नजर आ रही है। इस महीने में आपको जो अपॉर्चुनिटी मिलेगी वो एक लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी होगी और आप अपने करियर को वैसा शेप कर पाएंगे जैसा आप करना चाहते हैं। अगर आप अपने करियर पाथ को चेंज करना चाहते हैं तो ये महीना उस चीज़ के लिए बहुत ही अच्छा है। इस महीने में आपके करियर में एक बैलेंस आता हुआ नजर आ रहा है। पास्ट में अगर करियर को लेकर आपने किसी चीज़ पर बहुत ज़्यादा मेहनत की है तो उस मेहनत का रिजल्ट आपको इस महीने में मिलेगा। करियर की एनर्जीज बैलेंस होती हुई नजर आ रही हैं। करियर को लेकर जहां पर भी डिले था, पोस्टपोनमेंट था, वो एनर्जीज खत्म होंगी और आपकी लाइफ में प्रोग्रेसिव एनर्जीज चैनलाइज होंगी।
अगर आप जॉब के साथ साथ बिजनेस करना चाहते हैं तो ये टाइम बहुत अच्छा है। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं और अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं, आपके लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा है। इस मंथ में आपको जेनरोसिटी से काम करना है, प्रैक्टिकल होकर अपने करियर को लेकर फैसले बनाने हैं। थोड़ी सी आपकी अप्रोच जो है वो मटेरियलिस्टिक रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपनी लाइफ में हर एक चीज को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं। आप अपनी फैमिली के लिए पैसा सेव करने वाले हैं। इस महीने में ज्यादा काम होगा तो इसलिए स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। इस महीने में ज्यादा काम को अगर अच्छे तरीके से कंप्लीट करना है तो थोड़ा टाइम मेडिटेशन जरूर करना। आपके कोई भी करियर के रिगार्ड में फैसले किसी से इन्फ्लुएंस्ड नहीं होने चाहिए। आप जो भी फैसले लेना चाहते हैं अपने दिमाग से फैसले लेंगे, अपने इंट्यूशन से फैसले लेंगे, ठीक है। कोई भी पर्सन आपके बिहाफ पर फैसले ना ले, इस बात का ध्यान आपको ही रखना है। इस महीने में अपना बिहेवियर जो आसपास वाले लोगों के साथ थोड़ा सा कंपैशनेट रखिएगा। जो भी काम स्टार्ट करेंगे उस काम को कंप्लीट कीजिएगा। आपका ऑरा बहुत ही कैरिज्मेटिक रहने वाला है। आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी महसूस होगी, प्रॉस्पेरिटी महसूस होगी, हर एक चीज़ को आप बहुत खूबसूरती से कंप्लीट कर पाएंगे, ठीक है। और आपको ऐसे लोग भी मिलेंगे जो आपको सपोर्ट करेंगे आपके करियर में। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपकी फाइनेंशियल सिक्योरिटी को देखकर, फाइनेंशियल ग्रोथ को लेकर आपसे बहुत ज़्यादा जेलस महसूस करने वाले हैं। तो किसी पर्सन के हाथ का दिया आपको कुछ नहीं खाना है, ठीक है। और किसी से सलाह नहीं लेनी है, एडवाइस नहीं लेनी है कि आपको आगे क्या करना चाहिए अपने करियर में, क्योंकि वो पर्सन आपको क्रॉस रोड पर लाकर खड़ा कर देगा, ठीक है। आपको अपने पैसे को लेकर, अपने फाइनेंसेस, अपने करियर को लेकर ज़्यादा शो ऑफ नहीं करना है, इससे भी दुश्मन और ज़्यादा पैदा हो सकते हैं। तो इस बात का ध्यान आपको रखने की ज़रूरत है। सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ किस तरह की होगी, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है, आइए जानते हैं एक्वेरियस पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, देन इज द एम्प्रेस का कार्ड है, the next is king of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर द व्हील का कार्ड है। इस महीने अपने हेल्थ को लेकर आपको एक्शन लेने हैं। आप जिस तरह से भी अपनी हेल्थ को अच्छा बनाना चाहते हैं आप बिल्कुल बना सकते हैं। आप थोड़े बहुत स्पेंडिंग करने वाले हैं अपनी हेल्थ पर ताकि आपकी हेल्थ इंप्रूव हो सके। वो किसी नेगेटिव वे में नहीं है। आप मेडिसिन्स पर पैसा नहीं खर्च करने वाले हैं, आप अपने लाइफस्टाइल पर पैसा खर्च करने वाले हैं। वो चीज़ नज़र आ रही है। आपकी हेल्थ इस मंथ में इंप्रूव होगी। आप इमोशनली भी अपनी हेल्थ को लेकर बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। आप बहुत ज़्यादा वीक अगर अभी महसूस कर रहे हैं तो आपकी हेल्थ आगे चलकर बहुत अच्छी होने वाली है। डिवाइन आपके हेल्थ वाली जो एनर्जीज हैं उसे चैनलाइज कर रहे हैं। आपकी हेल्थ को लेकर आप जिस भी वजह से परेशान थे वो परेशानी हट जाएगी। आपकी हेल्थ को लेकर एक नई शुरुआत होती हुई नजर आ रही है और अनएक्सपेक्टेडली प्रोग्रेस होगी आपकी हेल्थ में। ठीक है, बहुत ही पॉजिटिव चेंज होने वाला है आपकी हेल्थ में, तो इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या इस महीने में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? आइए जानते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का होगा। एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है, then is seven of pentacles का कार्ड है, द नेक्स्ट इज स्ट्रेंथ का कार्ड है, the next card is three of fire का कार्ड है, the next card is ten of cups का कार्ड है, the next is the empress का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, आप बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। जहां पर आपका पैसा डूबा हुआ था वो पैसा निकलता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, अगर आप कोई लोन चुकाना चाहते हैं इस महीने में आप चुका सकते हैं। यह महीना इन्वेस्टमेंट का महीना है, आपको इन्वेस्टमेंट इस मंथ में करनी है। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि बड़े अमाउंट में आप इन्वेस्ट कीजिएगा, फ्यूचर में उसका बहुत ज्यादा फायदा आपको मिलने वाला है। इस महीने में आप घर बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। करियर को लेकर भी अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट ऐसे करके रखना चाहते हैं कि उससे आपके करियर पर डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ सकता है इन्वेस्टमेंट से, तो आप वो भी कर सकते हैं। इस महीने में आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। आप बना बनाया घर लेना चाहते हैं, लैंड लेकर रखना चाहते हैं, आप कोई शॉप लेना चाहते हैं, गैराज लेना चाहते हैं, आप डेफिनेटली ले सकते हैं, लेकिन नेगेटिव होकर ये चीज़ें नहीं करनी है। अगर आप पहले से ही सोच लें कि इन्वेस्टमेंट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, लेकिन चलो कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना। पूरी स्ट्रेंथ लगाकर, इंस्पेक्शन करके, चीज़ों को समझ कर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। ओके, सो आई होप आपको ये भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना उन लोगों के लिए किस तरह का है जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं। आइए जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा।
यहाँ पर ईगो का कार्ड है। The next card is five of fire का कार्ड है। Then is ten of cups का कार्ड है। The next card is balance का कार्ड है। The next card over here is the dreamer का कार्ड है। The next is the empress का कार्ड है। The next card is the moon का कार्ड है and bottom of the deck पर रिन्यूअल का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, इस महीने में आपको रात के टाइम पर एक तो पढ़ाई नहीं करनी है क्योंकि आपको नेगेटिव नेगेटिव थॉट्स आएंगे और फिर आप पढ़ नहीं पाएंगे। ठीक है, आप नेगेटिव चीज पर ज्यादा फोकस करना शुरू कर देंगे, आपका कॉन्फिडेंस लो होना शुरू हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो दिन के टाइम पर ही पढ़ाई करनी है। अगर आपने पहले भी ये एग्जाम दिया है और आपका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ है तो पास्ट की चीज को अपने दिमाग में लेकर नहीं चलना है। आपने पास्ट में कुछ गलतियां की होंगी, उन गलतियों के ऊपर फोकस कीजिए कि उन गलतियों को कैसे ठीक किया जा सकता है। इस मंथ में अगर मन लगाकर आप पढ़ाई करेंगे, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाई करेंगे, आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। आपको बैलेंस्ड रहकर पढ़ाई करनी है, ठीक है। आपको अपनी लाइफ में ये मौका मिल रहा है कि आप वो अचीव कर पाएं जो आप अचीव नहीं कर सकते थे, ठीक है, या नहीं कर पाए हैं। तो कितना भी बड़ा कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, इस महीने में वो क्लियर हो सकता है, लेकिन आपको ओवर कॉन्फिडेंस की एनर्जीज में नहीं रहना है। कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत स्लाइटली डिफरेंस होता है, तो ओवर कॉन्फिडेंट एनर्जीज में नहीं रहना है। इस महीने में अपनी पढ़ाई को लेकर आपको जेनरस रहना है, एक्शन लेना है, प्लानिंग करनी है, अपने सपनों को आप साकार कर सकते हैं, मन लगाकर पढ़ाई करनी है, इमोशनल कंटेंटमेंट मिलेगी। और अगर आप ना अपने दिल दिमाग से सोचना बंद कर चुके थे कि ये एग्जाम भी कभी क्लियर होगा, वो एग्जाम इस महीने में दीजिएगा, वो एग्जाम आपका डेफिनेटली क्लियर होगा, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखिए, अगर मून वाटर चार्ज करके आप पी सकें तो बहुत ही बेहतर होगा। सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके लिए जो आ रहा है इसमें आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। मई के महीने में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए। What should be your mode of action? तो पहला कार्ड है असेंशन का कार्ड है। The next card is devotion का कार्ड है। The next card is focused intention का कार्ड है। The next card over here is call to action का कार्ड है। The next card is soul flame का कार्ड है and bottom of the deck पर इनर स्ट्रेंथ का कार्ड है। देखिए इस महीने में आपको अपनी सोल के साथ एक गहरा कनेक्शन बनाना है, आपको मेडिटेशन ज़रूर करनी है ताकि आपकी लाइफ का जो भी अंधकार है वो हट जाए। आपको लगता है कि मटीरियलिस्टिक चीज़ों से या रिश्तों से हमारे जीवन में खुशियां हमें मिलती हैं, लेकिन सच ये है कि अपनी सोल से हमें खुशियां मिलती हैं। तो अपनी सोल को अंधकार से बाहर निकालना है, अपनी सोल के साथ एक गहरा कनेक्शन बनाना, अपनी सोल की आवाज़ को सुनना है, ठीक है, और तभी आपकी असेंशन होगी। और असेंशन का टाइम है ये, ये आपको बार बार ट्रिगर्स मिलेंगे इस चीज़ के लिए। यहाँ पर डिवोशन का कार्ड है। इस पूरे मंथ में आपको श्री कृष्ण जी की आराधना करनी है, आपको उनसे स्पिरिचुअल गाइडेंस मिलेगी, आपके कमिटमेंट को पहचाना जा रहा है, आपको अनकंडीशनल लव मिलेगा उनसे। थर्सडे के दिन पर आपको पीले रंग की चीज़ों का दान करना है। आप चने की दाल का दान कर सकते हैं, आप केले का दान कर सकते हैं, बादाम की गिरी का दान कर सकते हैं, एक गिरी, तीन गिरी, पांच गिरी, सात गिरी, नौ गिरी, अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग आप दान कीजिए। आप गांठ वाली हल्दी का दान कर सकते हैं। थर्सडे के दिन पर पीले रंग का टीका लगाना मत भूलिएगा, ठीक है, और उस दिन आपको केले का सेवन नहीं करना है। यहाँ पर फोकस्ड इंटेंशन का कार्ड है। आपको अपने इंटेंशन को हाई रखना है और क्लियर रखना है। आप अपनी लाइफ में चाहते क्या हैं उस पर आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। इसके लिए मेडिटेशन भी करनी चाहिए। और वेडनेसडे के दिन पर आपको चिड़िया को या तो बाजरा डालना है या सात अनाज का मिक्सचर डालिए, अपने छत पर डालना चाहते हैं छत पर डाल दीजिए, नहीं तो आप किसी पार्क में भी डालकर आ सकते हैं। The next is call to action का कार्ड है। अपनी लाइफ का चार्ज अपने हाथ में लीजिए, दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल सेट कीजिए। इस मंथ में आपको ज्यादा चीजें कहनी नहीं है बल्कि करनी है, ठीक है। तो अपने कथनी से ज्यादा अपनी करनी पर फोकस कीजिए और अच्छे कर्म कीजिए। सैटरडे के दिन पर आप ब्लू ब्लैक कलर की चीजों का दान कर सकते हैं, उड़द की दाल का दान कीजिए, रिन साबुन होता है छोटा सा, आप उसका दान कर सकते हैं, ठीक है। और आप शिवलिंग पर जल अर्पित कीजिए, उसमें आप जल में थोड़ा सा दूध डाल लीजिए और साथ में आप काले तिल डालकर शिवलिंग पर अभिषेक करके आइए, उससे आपकी जो मेंटल टेंशन हैं वो रिलीव होंगी। यहाँ पर सोल फ्लेम का कार्ड है। इस महीने में आपको अपने आप को रीडिस्कवर करना है। इतनी ज़्यादा स्ट्रगल में लाइफ को सेट करने में लगे रहे हैं आप, उसमें आपने अपना इमोशनल पार्ट खो दिया है, उसे आपको रीडिस्कवर करना है। उससे आपको ना जीवन जीने में मजा आएगा, नहीं तो जीवन काटने का कोई फायदा नहीं है। जितना जीवन ईश्वर ने दिया है उसको आपको जीना है। यहाँ पर इनर स्ट्रेंथ का कार्ड है। इस महीने में आपको अपनी इनर स्ट्रेंथ को पहचानना है। आपको ईश्वर ने शक्ति दी है, उस शक्ति को पहचानिए, ठीक है। और वेडनेसडे के दिन पर आप गाय को हरा चारा खिलाएं तो वो भी आपके लिए बेहतर होगा। सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। इस मंथ में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है पैशन एंड प्लेजर का कार्ड है। The next card over here is ascending the mountain का कार्ड है। The next is wandering path का कार्ड है। The next card is rainbow blessings का कार्ड है। The next card is taking shelter का कार्ड है and bottom of the deck पर प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड है। देखिए, डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि बहुत जल्द ही एक ब्लेसिंग है कि आपके जीवन में ना वो पैशन वापस आने वाला है। आप अपनी लाइफ को बहुत प्लेजर के साथ जी पाएंगे। आप अपनी लाइफ को लेकर शायद आज पैशनेट नहीं होंगे, लेकिन आने वाले वक्त में आप अपनी लाइफ में पैशन एंजॉय करेंगे। ठीक है, आपकी लाइफ के अंदर जो भी मुसीबत है, आप आगे की ओर बढ़ते रहिए, आप उस ऑब्स्टिकल को बहुत इजीली पार कर जाएंगे। ईश्वर पर भरोसा रखिए। आपकी लाइफ में आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं, उस रास्ते पर चलते हुए आपको ये नहीं पता लग रहा है कि आप कहाँ को जा रहे हैं। ईश्वर पर भरोसा रखिए। ये रास्ता ईश्वर ने आपके लिए तय किया है, ये आपको आपकी मंजिल तक ज़रूर पहुंचाएगा। आप जिन सवालों के जवाब बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, उन सवालों के जवाब आपको आपके अंदर से मिलेंगे। सो अपनी सोल के साथ गहरा कनेक्शन बनाइए और इस मंथ में एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अपने जीवन में जहां पर भी आकर आप अटक जाते हैं, वहां पर आप एंजल से प्रार्थना कीजिए, वो आपको प्रोटेक्शन ज़रूर प्रोवाइड करेंगे और बहुत जल्द आपकी लाइफ में आपको रेनबो के सातों रंग की एनर्जीज को एंजॉय करने का मौका मिलेगा। आपकी लाइफ का जो भी अंधकार है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रहा है और आप उजाले की ओर बढ़ रहे हैं। So I hope Aquarius people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर, अपनी लाइफ के डिफरेंट स्फीयर्स को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए-नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching. See you soon.